नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 7 नवंबर 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं परिस्थिति देखूं तो आपके लिए सामान्यता रहेगी, कुछ खास लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, मन को शांत रखने की ज़रूरत है। सबकॉन्शियस माइंड में अगर कोई आपके इशू चल रहा है तो उसको देखकर आप परेशान हो सकते हैं या नेगेटिव सोच सकते हैं। अपनी परिस्थितियों को, सिचुएशंस को काबू में पाने के लिए सब तरफ से आज के दिन आपको कोई ऐसी सोच या कुछ ऐसा निष्कर्ष या कोई ऐसे डिसीजन पर आज के दिन पहुंचना चाहिए जो आपके और आपके परिवार के लिए पॉजिटिविटी लेकर आ सके। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी आज के दिन कुछ साझा होगा या उसमें कोई सोल्यूशन निकलेगा। कहने का मतलब यह है कि आज के दिन आपके लिए सामान्यतः परिस्थिति बनाकर रखेगा। आप अपनी ओवर थिंकिंग से अपने लिए परेशानी ले सकते हैं, इसलिए दिमाग को शांत रखने की ज़रूरत है और परिवार में चल रहे किसी तनाव से आज के दिन आपको मुक्ति मिल सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी वृषभ राशि वालों आपके लिए हर तरफ से बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी, कार्यक्षेत्र में पॉजिटिविटी बनी रहेगी, लोग आपके काम की तारीफ भी करते हुए नजर आएंगे। कुछ नया भी आज के दिन आप कर सकते हैं, कुछ नई अवस्था, परिस्थिति, सिचुएशन, कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी या कार्यक्षेत्र में भी नए अवसर रोजगार के आज के दिन आपके सामने आ सकते हैं। आज के दिन आपको सजग रहना है, सतर्क रहना है कि आप उन सभी तथ्यों को और परिस्थितियों को अपने फेवर में ला सकें। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस mithun राशि वालों बिल्कुल ठीक रहेंगी, एप्ट रहेंगी, कहीं से कोई भी नेगेटिविटी आपको आज के दिन देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन आप उन सभी कामों को, कार्यों को पूरा कर पाएंगे जो आप इतने समय से सोच रहे थे, खास तौर पे फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट को लेकर। तो लंबे समय से अगर आपकी कोई कागजी कार्रवाई पेंडिंग थी, लंबित थी, तो अब वह पूरी होती हुई आज के दिन आपको नजर आ सकती है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। आपके लिए कर्क राशि वालों समानता रहेगी परिस्थिति। आज के दिन आपके स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं सेकंड हाफ के बाद आपको थोड़ा सा परेशान करके जा सकती हैं, तो स्वास्थ्य पे आज के दिन आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि किसी व्यक्ति विशेष के कारण आप कहीं से हर्ट हुए थे, उनके द्वारा बोले गए कोई शब्द आज के दिन आपको हर्ट कर सकते थे, या आपने उस सिचुएशन को अवॉइड किया, या आपके लिए अनअवॉइडेबल वो सिचुएशन थी, दोनों ही स्वरूपों में आज के दिन सेकेंड हाफ के बाद आप इस परिस्थिति से भी निकल जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि आज के दिन अगर आप अपने निजी रिश्तों में, पारिवारिक रिश्तों में सूझबूझ का परिचय देंगे, चुने हुए शब्दों का प्रयोग करेंगे, तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी ला सकता है और कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन से भी आपको दूर रख सकता है। बात करते हैं singh rashi वालों के लिए। आपके लिए अनुकूल है singh राशि वालों ये परिस्थिति। मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल है, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ आज के दिन विजिबिलिटी भी आपकी बढ़ेगी, चाहे वो कार्य क्षेत्र में हो, चाहे वो पारिवारिक स्तर पे हो, चाहे वो सामाजिक स्तर पर हो, कहीं ना कहीं आपके लिए कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी या पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। जो लोग इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे थे और ऑप्शंस उन्हें नहीं दिख रहे थे, आज के दिन अगर आप रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी मैटर्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास कोई नई अपॉर्चुनिटी या अच्छी डील आ सकती है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां कन्या राशि वालों बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई महत्वपूर्ण निर्देश परिवार के किसी सदस्य को दे सकते हैं, मिलजुल कर कोई एक निर्णय ले सकते हैं। अगर आप घर चेंज करना चाहते हैं, नया मकान खरीदना चाहते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कोई अगर आप एक्टिविटी करना चाहते हैं तो आज के दिन आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को रिव्यू कर पाएंगे, पॉजिटिविटी अपने लिए इंडिकेट कर पाएंगे। आपको सब तरफ से मन भी शांत आज के दिन आपका रहेगा और आपका परिवार भी आपको सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की अगर मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज का दिन आपको सभी तथ्यों को रिव्यू करने का मौका देगा, जहां पर कार्य क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से या महीनों से आपसे कुछ त्रुटि या एरर हो रहा था। आज के दिन अगर आप अपनी गलतियों पर काम करेंगे तो आप अपने लिए अच्छा पॉजिटिव एक पंद्रह दिन के अंदर अंदर स्वरूप खड़ा कर सकते हैं कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने का। गतिशील तरीके से आगे बढ़ते रहिए, निरंतर प्रयासरत रहिए। पराक्रम में वृद्धि ऑलरेडी हो चुकी है, कॉन्फिडेंस भी आपका सही है। अपनी गलतियों को समझिए, अपने ऊपर काम करिए, कार्य क्षेत्र में आपकी उन्नति के दरवाजे अपने आप खुल जाएंगे। पारिवारिक स्थिरता भी आज के दिन बनी रहेगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। ओवरऑल पॉजिटिविटी वृश्चिक राशि वालों आपके लिए बनी रहेगी, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। साथ ही साथ आप उन सभी तथ्यों को नज़रअंदाज भी आज के दिन करते हुए नजर आएंगे जो पिछले कई दिनों से आपको परेशान कर रहा था, कोई एस्पेक्ट, कोई सिचुएशन, कोई अवस्था या कोई व्यक्ति विशेष। कहने का मतलब यह है कि आज के दिन आपके नज़रिए में या प्रोस्पेक्टिव में चेंज आएगा, परिस्थिति को आप दोहरे आयाम से देख पाएंगे, उसका सोल्यूशन भी निकाल पाएंगे। और जो विगत कई दिनों से सिचुएशन या परिस्थिति आपको परेशान कर रही थी, आज के दिन ये हो सकता है कि वो अवस्था आपको परेशान ही ना करे। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी धनु राशि वालों आपके लिए बनी हुई है, मन आपका शांत रहेगा, इन्वेस्टमेंट के नए आयाम आपके पास खुलकर आएंगे। साथ ही साथ आज के दिन आय में भी बढ़ोतरी होते हुए देखेंगे। इनकम जनरेट करने के हो सकता है आपके पास काफ़ी ज़्यादा सोर्सेज आज के दिन डेवलप हों। कार्य क्षेत्र के साथ साथ अगर आप नौकरी पेशा हैं, अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए या सदस्य के साथ आप साइड बाय साइड उसके साथ कोई बिजनेस कर सकते हैं या उसको कोई राय दे सकते हैं। ये डिसीजन आज के दिन महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि यह आगे आने वाले वर्षों में या महीनों में आपके लिए लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ला सकता है।
बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, अगर आप नए काम में आ, कुछ हाथ डालने की सोच रहे हैं, विस्तार करने की सोच रहे हैं, अगर आपका निजी व्यवसाय है, साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में उन्नति के भी अगर आप सोच रहे हैं, अवसर आ सकते हैं, तो आज के दिन आप बिल्कुल सही दिशा में जा रहे हैं। गतिशील रहिए। आज के दिन आपको क्रियाशील अगर आप बने रहेंगे, कंसिस्टेंसी आपके कार्य क्षेत्र में देखने को मिलेगी, तो मन भी शांत रहेगा, साथ ही साथ नई अवस्थाओं को भी आप हैंडल कर पाएंगे। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब खत्म होता हुआ नजर आएगा। परिवार के सदस्यों का सपोर्ट आपके कॉन्फिडेंस लेवल में और इजाफा करके आज के दिन जा सकता है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। हालांकि कुछ नई चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जिस कॉन्फिडेंस के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, अपने किए हुए सभी कार्यकलापों में आज के दिन आप पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप फाइनेंसेस में आ, कुछ ना कुछ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, फाइनेंसेस में आपको लग रहा है कि आप सही से उसका एक इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पा रहे हैं या फाइनेंसेस को सही तरह से सुलझा नहीं पा रहे हैं, तो अब आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव होती हुई नजर आएंगी। साथ ही साथ आपके लिए और आपके परिवार के लिए कहीं ना कहीं कोई एक शॉर्ट ट्रिप इंडिकेटिव है जो आपके स्ट्रेस लेवल्स को और ज़्यादा मैनेज करती हुई जा सकती है। परिवार के साथ बिताया गया क्वालिटी टाइम आपको बेहतर तरीके से रेजुविनेट करके जाएगा। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है, सामान्यतः जाएगा आज का दिन, कुछ विशेष उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। अपने ऊपर आज के दिन आपको भरोसा रखते हुए कोई व्यक्तिगत, निजी, पारिवारिक या सामाजिक दृष्टिकोण से कोई आप एक ऐसा निर्णय ले सकते हैं जो आपके सामाजिक साख, प्रतिष्ठा या पारिवारिक स्थिरता को और मजबूत करके जा सकता है। कार्य क्षेत्र में सामान्यतः स्थिति बनी रहेगी, आपको पदोन्नति के अवसर भी दिखाई देंगे और निजी व्यवसाय है तो उसमें भी आज के दिन आपको विस्तार का स्वरूप सामने आ सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।